Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में यूपी पुलिस के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे गए हैं और सभी प्रश्नों को एक मिनट से कम में करना है, ऐसा तरीका हम आपको बताएंगे। अब स्क्रीन पे जो क्वेश्चन दिखा हुआ है, एक का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर, यानी कि प्लस माइनस की सीरीज चल रही है और हमें सभी का स्क्वायर बताना है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला आप नोट करना, माइनस का n into n plus one divided by two. ये फॉर्मूला कब काम करता है वो भी मैं बात आपको बता देता हूं कि लास्ट वाली संख्या आपकी सम होनी चाहिए, विषम नहीं, सम होनी चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे कि सर कोई ऐसा तरीका बता दो जो सम और विषम दोनों में काम आ जाए। सही कह रहा हूं ना मैं, आप यही सोचोगे, लेकिन उसके लिए आपको फिर टाइम ज्यादा देना पड़ता है। मैं आपको तरीका ऐसा बताऊंगा जो टाइम कम हो, ठीक है। अब देखिए माइनस प्लस माइनस इस तरीके से चल रहा है, तो इसके लिए आप ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए, जिससे कि यहां पे सम संख्या है तो तुरंत निकाल के बता दें आप। अब n का मान क्या है, दस, माइनस का दस इंटू n का मान दस, दस में जोड़ देंगे एक तो ये ग्यारह हो जाएगा और दो है डिवाइड में, दो से दस को डिवाइड करोगे पांच बार में डिवाइड होगा, मतलब माइनस का पांच, और ग्यारह कमले पांच से कर दोगे तो पचपन हो जाएगा, मतलब माइनस का पचपन। किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में। सवाल खत्म हो गया, चुटकियों में खत्म कर सकते हो सवाल को आप। अब आप कहोगे सर माइनस ये सम वाला तो बता दिया, विषम वाला कब बताओगे? आप हमारे साथ रेगुलर जुड़े हुए हैं तो आपको सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। सम वाला मिल गया, विषम वाला भी सीखने को मिलेगा। रेगुलर वीडियोस को वॉच करते रहिए, यूपी पुलिस का एग्जाम चुटकियों में हल कर दोगे आप। ये तरीका मैं आपको सिखा रहा हूं। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल, यह प्रश्न रीजनिंग का नंबर सीरीज से है, जिसमें दो से पांच हुआ, पांच से नौ हुआ, फिर सोलह हुआ, यानी कि सीरीज को हम देख रहे हैं तो बढ़ते हुए क्रम में है, यानी कि दो से आपका पांच हो गया, मतलब तीन बढ़ गया, पांच से नौ हो गया, चार बढ़ गया, नौ से सोलह हो गया, सात बढ़ गया, सोलह से सत्ताईस हो गया, ग्यारह बढ़ गया, और सत्ताईस से पैंतालीस हो गया, अठारह बढ़ गया। अब कितना बढ़ेगा? अब यहां पे आप जब देखोगे तो कुछ समझ में नहीं आने वाला। पहले तीन बढ़ा, फिर चार, फिर सात बढ़ा, फिर ग्यारह, अठारह, कुछ समझ में नहीं आने वाला। ये से है फर्स्ट डिफरेंस। ये क्या है, अभी हमने फर्स्ट डिफरेंस किया है, अब करेंगे हम सेकंड डिफरेंस। अब सेकंड डिफरेंस में आपको एक चीज समझ में आ जाएगी कि जब मैं तीन और चार को जोड़ूंगा तो मुझे सात मिलेगा अगली संख्या, ठीक है, मिल गया ना। अब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो चार और सात को जोड़ूंगा तो ग्यारह मिलेगा अगली संख्या, मिल गया ना। अब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा, ग्यारह और सात को जोड़ूंगा तो मुझे अगली संख्या अठारह मिल जाएगी, सही है। अब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो ग्यारह और अठारह को जोड़ूंगा तो मुझे उनतीस मिल जाएगा, अगली संख्या मिल गया कि नहीं मिल गया। अब देखिएगा, दो में तीन जोड़ा पांच, पांच में चार जोड़ा नौ, नौ में सात जोड़ा सोलह, सोलह में ग्यारह जोड़ा सत्ताईस में अठारह जोड़ा पैंतालीस, पैंतालीस में उनतीस जोड़ेंगे, ये संख्या हमको मिल जाएगी। तो पैंतालीस में जब मैं उनतीस जोड़ूंगा तो मुझे कितना मिलेगा, चौहत्तर। ये है मेरे प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब, चौहत्तर डी ऑप्शन में दिया गया है, बिल्कुल सही आंसर। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, एक गांव की आबादी पंद्रह सौ है, जिनमें पैंतीस परसेंट पुरुष, पच्चीस परसेंट स्त्रियां व शेष बच्चे हैं। गांव में बच्चों की संख्या ज्ञात करो। देखिएगा, एक गांव है जिसकी आबादी पंद्रह सौ है, लेकिन हम क्या कहेंगे, अपने आप में उस गांव की आबादी कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट। कोई गांव है उसमें कितनी भी आबादी हो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी। अब इस हंड्रेड परसेंट में से पैंतीस परसेंट पुरुष हैं, पुरुष मतलब मैन है, पैंतीस परसेंट, और आपके पच्चीस परसेंट स्त्रियां हैं, स्त्रियां मतलब वुमेन है, वुमेन है। अब देखिएगा, सौ में से पैंतीस परसेंट मेन हो गए, पच्चीस परसेंट स्त्रियां हो गई, तो बचे कितने, पैंतीस और पच्चीस मिलाकर के साठ परसेंट, तो ये दोनों हो गए, पुरुष और महिला दोनों मिलाकर के साठ परसेंट हो गए सौ में से, बचा कितना, चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट बच्चे हैं यानी कि चाइल्ड हैं, ठीक है, चालीस हैं। अब हमारे पास टोटल आबादी कितनी है भैया, पंद्रह सौ। अब ये जो टोटल आबादी है ये सौ परसेंट का मान ही तो है भाई। एक गांव में जो संख्या होगी अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी, अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी, और गांव की आबादी कितनी है, पंद्रह सौ, तो सौ परसेंट का मान आपके पास पंद्रह सौ है, ठीक है। लेकिन आपसे बच्चों की संख्या पूछी है, चालीस परसेंट का मान पूछा है, तो कैसे निकालेंगे भाई, सौ परसेंट का मान पंद्रह सौ, हमें निकालना चालीस का, तो कैसे निकालेंगे, पंद्रह सौ में सौ से डिवाइड कर देंगे। चालीस परसेंट का मान निकालने के लिए चालीस से मल्टीप्लाई, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, पंद्रह चौके साठ और एक ही जीरो, यानी कि बच्चों की जो आबादी है गांव में वो छह सौ है। डी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही आंसर। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ये सवाल आपने बहुत बार एग्जाम में देखा होगा और इसको करने का तरीका भी आप सभी को आता है, लेकिन आज जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं वो आपको नहीं आता। देखिए मैं आपको बताता हूं आपको कौन सा तरीका आता है, सभी को जोड़ना ही तो है। जीरो दशमलव थ्री पहली संख्या ये है। अब मैं दशमलव के नीचे दशमलव लूंगा और दशमलव के बाद क्या है, थ्री थ्री, ठीक है, यही तो है। फिर दशमलव के नीचे दशमलव लूंगा, थ्री थ्री थ्री, ये जीरो हो गया। फिर दशमलव के नीचे दशमलव लूंगा, चार थ्री है, ठीक है। अब फिर दशमलव के नीचे दशमलव लूंगा, पांच थ्री है, ठीक है, पांच थ्री मैंने ले लिया। अब मुझे क्या करना है, इन सभी को जोड़ना है। ये तरीका ही तो आपको पता है, हम इसमें और क्या कर सकते हैं। देखिए ये पांच संख्या, तो ये भी पांच बना लो, जीरो बढ़ा करके, ये भी पांच बना लो, ये भी पांच बना लो और ये भी पांच बना लो। ठीक है, पांच संख्या कैसे बनाएंगे, तो जीरो बढ़ा करके। अब हमें ये जोड़ेंगे तो तीन, फिर तीन, तीन और तीन छह आ जाएगा, सॉरी तीन नहीं छह, तीन तीन छह तीन नौ, तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह का दो, कैरी का वन, और ये पंद्रह और कैरी का वन सोलह। ठीक है, ये दशमलव तीन दशमलव, कैरी का वन सोलह, तो ये आ जाएगा सोलह, दशमलव के नीचे दशमलव आ जाएगा और ये वन यहां पे, ये सोलह यहां पे, तो एक दशमलव करके ये आंसर आ जाएगा जो कि हमारे सी ऑप्शन में। लेकिन ये तरीका मैं आपको नहीं रिकमेंड करूंगा, मैं तो करूंगा ये गलत है। इतना समय आपके पास थोड़ी ना है कि आप इतना लंबा प्रोसेस करोगे। मैं आपको जो तरीका बता रहा हूं उस पर ध्यान देना आप। ऐसा सवाल कभी भी हो जिसमें दशमलव के बाद एक संख्या, फिर दो संख्या, फिर तीन संख्या, फिर चार, फिर पांच है, वही सेम संख्या रिपीट हो रही है, और ऐसा ही होता है, सेम संख्या ही रिपीट होती है जब एग्जाम में आता है। तो करना क्या है देखिएगा, ये कितना भैया तीन, तीन लिखो, तीन है ना, तीन लिख लिया, तीन में तीन जोड़ो छह, तीन तीन छह तीन नौ, फिर से जोड़ो तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, बारह का दो, कैरी का वन हो गया, तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह, और पंद्रह में जो कैरी का बनता है वो सोलह। अब देखो क्या संख्या बाद दशमलव, पांच संख्या बाद है ना, तो एक दो तीन चार पांच संख्या बाद लगा दो, हो गया आंसर। कुछ करना है? ये तरीका कितने बच्चों को पता था कमेंट करके जरूर बताइएगा, या अच्छा लगा जो नए बच्चे हैं जो पहली बार इस तरीके को सीख रहे हैं तो कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, यदि पंद्रह इंटू रूट एन बराबर रूट में सात सौ चार प्लस रूट में पांच सौ उनतालीस है तो एन का मान क्या है। देखिएगा, ऐसे सवाल को बच्चे अधिकतर छोड़ देते हैं एग्जाम में, उन्हें ऐसा लगता है कि टाइम टेकिंग क्वेश्चन है या हमसे गलत हो जाएगा और समय भी बर्बाद हो जाएगा। बिल्कुल समय बर्बाद नहीं होगा, क्वेश्चन भी बिल्कुल गलत नहीं होगा। देखिएगा, पंद्रह इंटू रूट एन दिया गया है, इसको देखिए ग्यारह से डिवाइड करके देखो, मैं इसे ग्यारह से डिवाइड करूं, ग्यारह छिक्के छियासठ, छह बार में कटा, छह बार में कटा, कितना बचा चार, चार में चार लगा देंगे चौवालीस, तो ग्यारह चौके चौवालीस, छह बार में यहां कटा, चार बार में मतलब चौसठ बार में कटा, तो इसका मतलब क्या है, ये ग्यारह इंटू चौसठ है। ठीक है, अब इसको भी ग्यारह से ही कटाएंगे, ग्यारह चौके चौवालीस, चौवालीस हो गया, कितना बचेगा भैया नौ, नौ में नौ लगा देंगे निन्यानवे, ग्यारह से निन्यानवे नौ बार में, पहले चार बार में कटा फिर नौ बार में, टोटल उनचास बार में कट गया, तो ग्यारह इंटू ये उनचास हो जाएगा। ठीक है, अब देखिएगा पंद्रह इंटू एन बराबर चौसठ का स्क्वायर रूट कर दो आठ रूट में ग्यारह प्लस उनचास का स्क्वायर रूट कर दो सात इंटू रूट में ग्यारह। देखियो पंद्रह रूट एन बराबर आठ रूट ग्यारह सात रूट ग्यारह दोनों को जोड़ देंगे तो ये पंद्रह रूट ग्यारह हो जाएगा।
अब पंद्रह से पंद्रह कटेगा बराबर में, रूट से रूट भी कट जाएगा, इधर बचा एन, इधर बचा ग्यारह, एन का मान आ गया ग्यारह। कितने बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी छोड़ के आ जाएंगे इस सवाल को एग्जाम में? छोड़ना नहीं है, बिल्कुल नहीं छोड़ना। अगर छोड़ दोगे तो कैसे एग्जाम क्वालिफाई करोगे? एक एक नंबर से सिलेक्शन होता है, आप क्वेश्चन को छोड़ोगे, आप, आप समझ लीजिए अपना सिलेक्शन छोड़ रहे हो, तो क्वेश्चन नहीं छोड़ना। क्वेश्चन छोड़ने का मतलब है कि सिलेक्शन को छोड़ देना। तो आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना एग्जाम में, तैयारी ऐसी करनी है कि कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ऐसे क्वेश्चन को भी बच्चे छोड़ ही देते हैं, लेकिन बिल्कुल नहीं छोड़ना। एक मिनट से कम समय, पांच छह सेकंड का क्वेश्चन है केवल। मैं आपको एक चीज बता देता हूं, पांच की पावर दो की पावर दो की पावर जीरो, तीन की पावर दो की पावर जीरो, चार की पावर दो की पावर दो की पावर जीरो, इस तरीके से है। मतलब पावर देखिए ऊपर जीरो है, लास्ट में जाके जीरो है। तो एक चीज आप याद रखना कि कोई संख्या है ए और उसके पावर अगर जीरो है तो उसका मान हमेशा एक होता है। जैसे जितने बच्चे इस क्वेश्चन को देख रहे हैं, मैं उनसे कहूं कि अगर आपकी पावर में जीरो कर दूं तो आपका मान भी एक हो जाएगा। किसी की भी पावर जीरो करने पे उसका मान एक हो जाता है। अब देखिएगा, ये दो की पावर जीरो है तो इसका मतलब इसका मान कितना हो गया, एक हो गया। ये दो की पावर जीरो है, इसका मतलब इसका मान एक हो गया। ये दो की पावर जीरो, इसका मान एक हो गया, और ये दो की पावर जीरो, इसका मान एक हो गया। यानी कि ए की पावर जीरो का मान वन होता है। तो अगर दो की पावर जीरो है तो इसका मान आपका वन हो जाएगा, क्योंकि ए का मान दो हो गया यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब इसे कर लो। ये क्या है, पांच की पावर दो, पांच की पावर दो, तो मैं यहां लिखता हूं पांच की पावर दो की पावर कितनी हो जाएगी, एक। तो एक को लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि दो का मल्टीप्लाई एक से होगा तो एक दो ही रहेगा यहाँ पे। प्लस तीन की पावर क्या हुआ, दो का यहाँ पे एक हो गया ना, तो तीन की पावर यहाँ पे एक बचा, एक को लिखिए चाहे मत लिखिए, क्लियर है। बटे में आ जाओ, ये क्या है, चार की पावर दो, चार की पावर दो, चार की पावर दो की पावर एक है, तो दो का मल्टीप्लाई एक से करेंगे दो ही रहेगा, तो लिखने की जरूरत नहीं है। और ये क्या हो जाएगा, दो, दो की पावर एक रहेगी तो एक लिखने की जरूरत नहीं है। पांच की पावर दो का मान पच्चीस, पच्चीस में जोड़ दो तीन हो जाएगा अट्ठाईस। चार की पावर दो का मान सोलह, सोलह में से माइनस कर दो दो चौदह, और चौदह से अट्ठाईस कर जाएगा दो बार में, पहला ऑप्शन सही जवाब। अगर समझ में नहीं आया तो रिपीट करके दोबारा से देख लेना क्वेश्चन को, अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है बत्तीस की पावर बत्तीस, सोलह की पावर सोलह का मान क्या है। अच्छा सवाल है। देखिएगा, सबसे पहले तो ये देखिए कि हम इस बत्तीस को क्या लिख सकते हैं, चार गुने आठ, चार अट्ठे बत्तीस होता है, तो मैं बत्तीस को चार गुने आठ रख सकता हूं और इसकी पावर बत्तीस। सोलह को क्या लिख सकता हूं मैं, सोलह के लिख सकता हूं चार की पावर दो, ठीक है। सोलह का मान क्या होता है, चार की पावर दो, सोलह ही तो होता है, तो मैं इसको चार की पावर दो लिख सकता हूं की पावर सोलह। अब देखिएगा चार की पावर बत्तीस अलग अलग लिख सकते हो, और आठ की पावर बत्तीस, यहां देखिए सोलह का मल्टीप्लाई दो से हो जाएगा तो सोलह दुनिया का ये भी बत्तीस, मतलब चार की पावर बत्तीस। अब चार की पावर बत्तीस से चार की पावर बत्तीस कट जाएगा, बचेगा क्या, आठ की पावर बत्तीस। तो आठ की पावर बत्तीस है आपका सही आंसर। ठीक है, आठ की पावर बत्तीस जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, यदि p plus Q बराबर छह तथा PQ बराबर चार है तो PQ plus PQ, PQ plus QQ का मान आपको बताना है क्या होगा। देखिएगा, ऐसी कोई दो संख्या लो जिनको जोड़ के छह बन जाए और उन्हीं दोनों संख्या का मल्टीप्लाई करके चार बन जाए, तो ऐसा सवाल आपका दिमाग खराब कर सकता है। तो आपको ऐसे तरीके से नहीं सोचना, आपको देखिए पूछा क्या गया, P Q plus Q Q का मान पूछा है। तो अगर आप इसे ध्यान से देखोगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि A cube plus B cube पूछ रहा है। A cube plus B cube होगा कि नहीं होगा ये? तो आप ध्यान रखिएगा, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, A plus B into A plus B का whole square minus three A B. ठीक है, ये होता है। अगर ये मालूम है A cube plus B cube, A cube plus B cube पूछ रहा है ना, तो A cube plus B cube का फॉर्मूला ये होता है। अब इसे निकाल सकते हो। ए प्लस बी कितना है, ए प्लस बी है आपका छह। भाई ए की जगह पी दे दिया, बी की जगह क्यू दे दिया, उससे कोई फर्क थोड़ी ना है। इसका मान छह है इंटू ए प्लस बी का whole square, A plus B कितना छह, और छह का हम स्क्वायर कर देंगे मतलब छत्तीस, माइनस का साइन। ए बी कितना है, ए बी चार है, चार का मतलब तीन से कर देंगे तो बारह हो जाएगा। ठीक है, बराबर। अब देखिए छह इंटू छत्तीस में से बारह माइनस कर दो तो चौबीस बचेगा, चौबीस का मल्टीप्लाई छह से कर दो एक सौ चौवालीस हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा एक सौ चौवालीस। तो इसका मान कितना है, P Q plus Q Q बराबर कितना आएगा, एक सौ चौवालीस। ये बिल्कुल सही जवाब हो गया, आपका आंसर हो गया। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, सोलह परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से निवेश की गई पच्चीस सौ रुपए की धनराशि कितने वर्षों में इकतालीस सौ रुपए हो जाएगी। देखिएगा, धनराशि कितनी है, पच्चीस सौ रुपए की, हो कितनी रही है, इकतालीस सौ। इकतालीस सौ हो जाएगी धनराशि पच्चीस सौ, पच्चीस सौ से कितनी हो जाएगी, इकतालीस सौ हो जाएगी। गुने क्या कर दोगे, सौ से गुना। यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं। दो जीरो से अगर मैं यहां पे ये वाले दो जीरो काट दूंगा तो भी कोई समस्या नहीं। पच्चीस से इसको काटूंगा तो कितनी बार में कटेगा, देखो भाई पच्चीस से काटूंगा, ये कितना है, चार सौ दस है, तो पहले पच्चीस से एक बार में पच्चीस कट जाएगा। अब इकतालीस में से पच्चीस कटा सोलह बचा, सोलह में जीरो लगा देंगे एक सौ साठ, तो पच्चीस से छह बार में एक सौ पचास कटेगा, दस बचेगा सौ, पच्चीस चौके सौ, एक सौ चौसठ बार में ये कटा।
अब इस एक में क्या है, सौ परसेंट तो हमारा मूलधन है और चौसठ हमारा प्रॉफिट है। सौ से चौसठ ज्यादा हुआ ना तो चौसठ हमारा प्रॉफिट हुआ, ये मान लीजिए। कितना भैया, चौसठ है। रियल में कितना था, सोलह था, तो सोलह से चौसठ को कटा दो, चार बार में कट जाएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। तो कितने वर्षों में हो जाएगी भाई, चार वर्ष में हो जाएगी इकतालीस सौ रुपए। कैसा लगा तरीका, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, ये उन बच्चों के लिए है जो नॉन परफेक्ट स्क्वायर रूट को सॉल्व नहीं कर सकते। जैसे अगर मैं आपसे कह दूं कि भाई 36 का वर्गमूल क्या है तो आप आसानी से बता दोगे 6 है। अगर मैं कह दूं 25 का वर्गमूल क्या है, आसानी से बता दोगे 5 है। लेकिन क्या 14 का बता पाओगे, 12 का बता पाओगे, 13 का बता पाओगे? ठीक है ना, जो नॉन परफेक्ट है उसके लिए भी एक तरीका है, वो मैं आपको बता देता हूं कि ये जो अंदर वाली संख्या ना, इसको आप क्या मानोगे, एक्स है, और एक्स क्या है, वाई। एक्स है ये अंदर वाली संख्या, इसमें क्या जोड़ते हैं, वाई। अब देखिए इसको करने का तरीका मैं यहां बता देता हूं। एक्स प्लस वाई बटे में दो इंटू रूट में वाई, याद कर लेना। अब देखिए जो जो मेरा एक्स का मान है वो एक्स का मान मैं यहां पे लिखूंगा चौदह, ये मेरा एक्स का मान है चौदह। दूसरी बात, मुझे चौदह के पास में कोई ऐसी संख्या लेनी है जिसका परफेक्ट वर्गमूल होता है, तो चौदह के पास में नौ है तो प्लस में नौ कर देता हूं, ठीक है, बटे में आ जाओ। ये मेरा बाई है दूसरी संख्या, ये मेरा चौदह है, ये मेरा एक्स है, और एक्स के पास मैंने जो संख्या नौ ली है जिसका परफेक्ट, वो मेरा बाई है, ठीक है, बटे में आ जाओ दो इंटू वाई मैंने क्या लिया है नौ, भाई वाई मेरा नौ है और नौ का स्क्वायर रूट करूंगा तो तीन हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। चौदह में नौ जोड़ दूंगा तेईस बटे में दो त्रिक का छह, छह से कटा दो, छह त्रिक का अठारह, दस मतलब लग जाएगा अठारह, कितना बचा भैया पांच, पांच में जीरो लगा देंगे पचास, छह अट्ठे अड़तालीस, तीन दशमलव आठ करके इसका आंसर आ जाएगा। तो ये फॉर्मूला मैंने बता दिया है ताकि कोई भी बच्चा ना भूले। ये आपका x का मान है, x के पास में कोई संख्या ऐसी मानिए जिसके परफेक्ट वर्गमूल होता है, वो आपका y का मान है, और बटे में दो इंटू रूट बाई वाई का परफेक्ट स्क्वायर रूट आप निकाल दोगे। अब मैं आपको एक सवाल दे देता हूं, अगर मैं आपसे कहूं कि भाई 28 का वर्गमूल क्या होगा, आप मुझे कमेंट करके बता दो बिल्कुल इसी फॉर्मूले से क्या होने वाला है, ठीक है। और सभी बच्चे क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और जितने बच्चे आपके साथ के तैयारी कर रहे हैं उनके पास तक वीडियो को शेयर करना है, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।